नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारी YouTube चैनल जिगर लाइफ इस्टायल दोस्तों आज की वीडियो में हम ऐसे एक पॉपुलर इस्टायल के बारे में बात करने वाले जिनके बारे में सायद आप जानते होंगे अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं आप इस वीडियो में कांटीनू बने रहें आज हम उनके बारे में आपको उनके लाइफ इस्टायल के बारे में उनके बाई गुराफी के बारे में आपको बताएंगे तो प्लीज वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को सेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ तो चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो में भी देखा अब आप तो जानी गए होंगे कि हम कासी राम प्रिजा पती के बारे में बात करने वाले हैं जो की लिपशिंग के मामले में बहुत ज्यादा पॉपलर हो रहे हैं इस समय टिक टॉक पे दोस्तो उनके मिलियन से भी ज्यादा फैंस हो चुके हैं आज टिक टॉक पे अगर आप उनकी टिक टोक आड़ी जानना चाहते है तो नीचे आप डिस्क्रिप्शन वांग में उसका लिंक मिल जाएगा दोस्तो आज हम आपको इनके लाइफ इस्टाइल के बारे में बताएंगे कि ये अपने लाइफ में कैसे है जैसा कि आप वीडियो के सीन्स में आप देखी सकते हो कि इनका लाइफ इस्टाइल क्या हो सकता है दोस्तो उन्होंने टिक टोक पर आने के लिए बहुत ही जादा कड़ी मिनहत की है अगर आप इसके पीछे का रहस जानना चाते हैं तो प्रीज हमारे साथे बेडियो में बने रहें दोस्तो कासी का जन्म भिलवरा के राजस्थान गाउं में हुआ था या जन्म से ही इनको रैपिंग करने का बहुत ही जादा सोग था और लिपसिंग करने का बहुत ही जादा दोस्तो इनके फैमिली बैग्गराउंड के बारे में बात करें तो इनका फैमिली बैग्गराउंड बहुत ही जादा पूर था इनके पापा जैसा कि आप इनके टाइटल से ही जान सकते हैं कासी राम प्रिजापती दोस्तों प्रिजापती जो कि कुम्हार होते हैं और मिट्टी के बरतन और बनाते हैं तो कासी राम भी अपने पापा के साथ उनके बिजनेस में हाथ बढ़ाते थे और मिट्टी के बरतन हुए आप पासिराम के बारे में बात करें नहीं पाए कि उनका family background बहुत ही weak था इडियो से उनको पढ़ाई छोड़ना पड़ा लेकिन दोस्तों उन्होंने बहुत ही ज्यादा मिनहत किया पर लाइप में बहुत ही hardware किया तब जाके आज उन्होंने टिक टॉक पे इतना बड़ा fan following हो गया है जैसा कि दोस्तों आप उनक आपड़े वीडियो देखकर इनके fan हो चुके होंगे दोस्तों अगर आप इनके fan हो तो प्लीज में comment करके जरूर बताइएगा और अगर आपको इसी तरह का वीडियो में तब तक लिए जय हिंद जय भारत